KTM RC का Engine Oil और oil Filter कैसे replace करते हैं जानेंगे इस वीडियो में। सो, शुरुआत करेंगे सबसे पहले जो इसका engine है उसको वार्म अप करने से, because जब Engine Oil गर्म रहता है तब उसकी जो quantity है वो ज़्यादा ड्रेन होती है। तो पाँच मिनट के लिए वार्म अप करना है, वार्म अप कर लेता हूँ, उसके बाद नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले जो oil फिल होल की कैप है उसको लूज़ कर लेते हैं एंड उसके बाद oil ड्रेन करेंगे। तो KTM में oil ड्रेन बोल्ट है वो यहाँ पर आता है, ये 18 मिलीमीटर का है। सबसे पहले ड्रेन पैन को प्लेस करते हैं एंड उसके बाद एक 18 मिलीमीटर के सॉकेट की हेल्प से जो ये बोल्ट है इसको रिमूव कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर एक स्ट्रेनर आता है, उसको नोज प्लायर की हेल्प से आप पुल आउट कर सकते हैं और जितना भी Engine Oil है वो ड्रेन हो जाएगा। उसके बाद बारी आती है इन दोनों को क्लीन करने की। तो इनके अंदर क्लीनिंग करते टाइम में इनका जो रबर है, ये दो ओरिंग्स हैं, इनको हमें क्लीन नहीं करना है, अदरवाइज़ इनका जो रबर है वो डिग्रेड हो जाएगा और फिर ये लीकेज की प्रॉब्लम क्रिएट करेंगी। तो इन दोनों को रिमूव कर लें एंड उसके बाद आप इनको पेट्रोल, डीजल या डिश सोप और वाटर से क्लीन कर सकते हैं। अगर आप पेट्रोल से क्लीन कर रहे हैं तो आपको सुखाने की ज़रूरत नहीं है, अदरवाइज डीजल या डिश सोप से क्लीन कर रहे हैं then आपको इनको कंप्रेस्ड एयर की हेल्प से ड्राई करना पड़ेगा। ऑलराइट, सो क्लीनिंग करने के बाद में इनकी जो ओरिंग्स हैं उनको फिर से फिट करना है एंड इन ओरिंग्स के ऊपर थोड़ा सा पुराना Engine Oil है वो यूज़ कर लेंगे जिससे कि ये ड्राई ना रहें। उसके बाद जो ड्रेन एरिया है उसको थोड़ा सा क्लीन कर लेंगे। स्ट्रेनर की ये वाली साइड है इसको बाहर रखेंगे, ओरिंग वाली साइड को अंदर रखते हुए इसको कुछ इस तरीके से लगा करके पुश करना है एंड उसके बाद जो ड्रेन बोल्ट है उसको लगा करके टाइट कर देंगे। और ये जो बोल्ट है इसको ज़्यादा टाइट नहीं करना है because ये एल्यूमिनियम का है तो इसके थ्रेड्स हैं वो काफ़ी जल्दी स्ट्रिप हो जाते हैं। उसके बाद ये जो एरिया है इसके ऊपर थोड़ा सा चैन क्लीनर स्प्रे कर सकते हैं आप, ताकि ये जो oil है ये अच्छे से क्लीन हो जाए, अदरवाइज़ ये जो एग्जॉस्ट है उसके ऊपर स्टेन्स क्रिएट कर देगा। बाकी आप कपड़ा वगैरह यूज़ करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं, आपकी मर्जी। अभी एज ए नेक्स्ट स्टेप ये जो oil Filter के दो बोल्ट्स हैं एट मिलीमीटर के, इनको रिमूव करते हैं। उसके बाद oil Filter का जो एरिया है मेक श्योर वो क्लीन हो एंड उसके बाद ये जो प्लेट है इसको थोड़ा सा रोटेट करने की कोशिश करें बैक एंड फोर्थ, ऐसा करते हुए इसको बाहर की साइड खींचना है एंड कुछ इस तरीके से ये निकल जाएगी। और अभी आपको एक सर्क्लिप रिमूवर या इंस्टॉलर जो टूल होता है उसकी ज़रूरत पड़ेगी जो oil Filter है उसको निकालने के लिए। तो oil Filter को जो इसके बाहर वाले कॉर्नर्स हैं वहाँ से आपको ग्रैब करना है एंड उसके बाद इसको पुल आउट करना है। और ये प्रोसेस आप काफ़ी केयरफुली करें because oil filter damage हो जाएगा तो चलेगा, लेकिन जो इसकी हाउसिंग है वो डैमेज नहीं होनी चाहिए। ये रहा हमारा oil Filter. अभी आप बाइक को सीधा करके या इस साइड टिल्ट करके जो एक्सेसिव Engine Oil इसमें से निकलता है उसको निकाल सकते हैं, बट इन my case इसमें ज़्यादा oil है नहीं, तो इसको एक माइक्रोफाइबर क्लोथ या फिर कपड़ा साफ होना चाहिए, बात यह है, उसकी हेल्प से आप क्लीन कर लें।
ऑलराइट, सो अभी जो नया oil फ़िल्टर है उसको इंस्टॉल करते हैं। और वैसे ये किट का पार्ट है इसलिए ये वाइट कलर की पैकेजिंग है, अदरवाइज़ ये KTM या बजाज की पैकेजिंग में आपको मिल जाएगा। इसका ये वाला जो पोर्शन है जिस साइड रबर का पार्ट है और होल बना हुआ है, उसको अंदर की तरफ रखते हुए जो oil फ़िल्टर है उसको ऐसे लगा करके पुश करना है थोड़ा सा। और अभी इसकी जो ओरिंग है उसको भी मैं replace कर रहा हूँ। आप चाहें तो पुराने वाली यूज़ कर सकते हैं अगर उसमें क्रैक्स वगैरह नहीं है तो। अभी नई जो ओरिंग है उसके ऊपर थोड़ा सा पुराना oil अप्लाई किया है। और अभी ये जो कैप है इसको कुछ इस तरीके से प्लेस करना है कि इसके जो दोनों होल्स हैं वो अलाइन हो जाएं एंड उसके बाद इसको थोड़ा सा पुश कर दें। एंड उसके बाद इसके दो एट मिलीमीटर के जो बोल्ट्स हमने खोले थे उनको फिर से लगा करके टाइट करना है। और अभी oil फ़िल्टर की वजह से बेली पैन के अंदर काफ़ी oil जमा हो गया है तो उसको क्लीन करना है सेम उसी method से जिस तरीके से दूसरी साइड हमने एग्जॉस्ट को क्लीन किया था। तो ये स्टेप स्किप कर रहा हूँ एंड नेक्स्ट स्टेप की तरफ मूव ऑन करते हैं। और अभी जो oil फिल कैप है उसको सबसे पहले रिमूव कर लेते हैं। यहाँ पर मैं प्लेस कर रहा हूँ एक फनल। और अभी बात करते हैं Engine Oil की, तो KTM recommend करती है कि आप मोतुल का 7100 20W50 engine oil use करें, तो मैं वही यूज़ कर रहा हूँ। इसकी वैसे तो oil की quantity जो बॉक्स है उसकी तो 1.5 लीटर्स है, बट हम अभी इसमें 1300 ml के समथिंग पोर करेंगे। एंड उसके बाद इसकी जो oil विंडो है उसकी हेल्प से हम इसका जो oil लेवल है वो मेजर करके डिसाइड करेंगे कि इसमें कितना oil पोर करना है। Because oil की जो मेजरमेंट है वो टोटली डिपेंड करती है कि कितना oil हमने ड्रेन कर लिया है जो कि engine में था। अगर engine में थोड़ा बहुत oil रह जाता है तब जो oil है वो हमें कम पोर करना पड़ता है। तो इसलिए सबसे पहले रफ आइडिया यही रहता है 1200 या 1300 ml आप पोर कर लें एंड उसके बाद बाकी का 100 200 ml है वो इसको मेजर करके पोर करेंगे। ओके, सो 1300 ml के समथिंग oil पोर करने के बाद में बाइक को मैंने मेरे एक फ्रेंड की हेल्प से ग्राउंड है उसके एकदम पैरेलल कर दिया है। और अभी आप जो oil विंडो है उसमें देख सकते हैं कि इन दोनों लाइन से थोड़ा सा ऊपर जा रखा oil लेवल। ऐसा इसलिए किया है because जो oil फ़िल्टर है उसके अंदर अभी Engine Oil है वो गया नहीं है और बाकी की जो इसकी oil लाइन्स है उनके अंदर भी engine सर्कुलेट होना है। तो अभी के लिए हम जो लेवल है उसको यहीं पर रखते हैं, जो फिल कैप है उसको बंद करते हैं एंड उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप है वो बताता हूँ। ऑलराइट, सो जो प्रोसेस है oil change की उसको ऑलमोस्ट कंप्लीट करने वाले हैं अपन, बस लास्ट के टू स्टेप्स बचे हैं जिनमें से एक होने वाला है फिर से एक दो मिनट का warm up, because warm up की वजह से जो Engine Oil है वो पूरा engine में सर्कुलेट हो जाएगा। अभी यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट टिप बता देता हूँ, oil फ़िल्टर है उसको मैंने ड्राई लगाया है। काफ़ी लोगों को इस चीज़ से प्रॉब्लम रहती है। देखो oil फ़िल्टर ड्राई लगाया है उसकी वजह से थोड़ा टाइम लगेगा oil फ़िल्टर में जो Engine Oil है उसको फिल होने में, एंड उसके बाद वो आगे सर्कुलेट करेगा, ये चीज़ सही है। बट हमने engine को पहले वार्म अप इसीलिए तो किया था कि जो Engine Oil है वो जो engine है उसमें सारे कंपोनेंट्स को अच्छे से लुब्रिकेट कर दे, और हमने इतना टाइम लगाया भी नहीं है कि वो सारा Engine Oil नीचे आ गया होगा, तो उसकी वजह से हमें ये बेनिफिट मिल जाता है कि हम जो oil फ़िल्टर है उसको ड्राई लगा सकते हैं। बाकी अगर आपको oil फ़िल्टर उसको oil में सोक करके ही लगाना है देन वो आप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस थोड़ा सा मेस ज़्यादा क्रिएट होता है उसकी वजह से, इसलिए मैं नहीं करता। एनीवेज, इसका वार्म अप है वो मैं कर लेता हूँ एंड उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप है वो बताता हूँ आप लोगों को। ऑलराइट, सो अभी वार्म अप की प्रोसेस कंप्लीट हो चुकी है। तो अभी चार या पाँच मिनट के लिए जो engine है उसको कूल डाउन होने देंगे, जिसकी वजह से जो oil है जितना भी इमीडिएटली नीचे सम्प में आना होगा वो आ जाएगा एंड उसके बाद इसका oil लेवल है उसको फिर से मेजर करेंगे। ऑलराइट, सो अभी बाइक है वो ग्राउंड से पैरेलल है, engine है वो कूल डाउन हो चुका है एंड अभी आप इसका oil लेवल देखेंगे तो ये एकदम स्पॉट ऑन है। मीन्स ये लो मार्क है, ये हाई मार्क है और जो Engine Oil का लेवल है वो इन दोनों के एग्जैक्टली बीच में है। बट लेट्स से आपने Engine Oil लेवल है वो पोर किया एंड उसके बाद में जब आपने बाइक को ग्राउंड से पैरेलल रखा तो यहाँ पर oil लेवल है वो दिखा नहीं रहा है। दैट मीन्स कि आपको और Engine Oil है वो इसमें पोर करना पड़ेगा। जब तक oil लेवल इन दोनों के बीच में ना आ जाए तब तक आपको oil पोर करना है। अगर oil लेवल है वो इस मैक्सिमम मार्क से ऊपर आ जाता है फिर आपको oil लेवल है वो कम करना पड़ेगा, जो कि आप जो फिल होल है उसमें से एक सीरिंज और एक पाइप की हेल्प से भी कर सकते हैं, या फिर जो ड्रेन बोल्ट है उसको थोड़ा सा लूज करके वहाँ से भी कर सकते हैं। But in this case it's good, so अपने को कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। ऑलराइट, सो इसी के साथ हमारी जो Engine Oil और oil फ़िल्टर रिप्लेसमेंट की प्रोसेस है वो होती है कंप्लीट। इस प्रोसेस के अंदर हमें लास्ट में एक चीज़ माइंड में रखनी है, वो ये कि किसी भी जगह से oil फ़िल्टर कैप और जो ड्रेन बोल्ट है उस एरिया से oil लीकेज नहीं होना चाहिए। And with that being said, ये प्रोसेस यहीं पर फिनिश होती है। बट ये जो प्रोसेस है, ये पूरी जो एपिसोड है KTM RC series की कंप्लीट सर्विसिंग की, उसका जस्ट एक पार्ट है। तो अगर आप बाकी के जो पार्ट्स हैं वो देखने में इंटरेस्टेड हैं then stay tuned for that. And उसके अलावा इस वाले वीडियो में तो इतना ही था, फिर मिलेंगे कभी किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।